Hello class third students of Divine Public School. I am your Hindi teacher. ये है आपकी Hindi की बुक आनंदिका Hindi. आज मैं आपको Hindi पढ़ाऊंगी। ये है आपकी विषय सूची, इसमें फोर्टीन लेसन्स हैं। आपका फर्स्ट लेसन है कुछ देना सीखें। इसका अर्थ है निस्वार्थ भाव से देना। यदि हम किसी को कुछ देते हैं तो वह निस्वार्थ होना चाहिए, इसमें अपना कोई स्वार्थ नहीं छिपा होना चाहिए। इस कविता को श्वेता झंवर लिखी है। ये इस कविता की लेखिका हैं। प्रकृति हमें देती है सब कुछ, हम भी तो कुछ देना सीखें। सूरज हमें रोशनी देता, वायु नया जीवन देती है। भूख मिटाने को हम सबकी धरती हमको अन्न देती है। औरों का भी हित हो जिसमें हम भी ऐसा कुछ करना सीखें। पथिकों को जलती दोपहरी में पेड़ सदा देते हैं छाया। खुशबू भरे फूल हैं देते हमको नए फूलों की माला। त्यागी पेड़ों के जीवन जैसा हम भी तो कुछ देना सीखें। आइए अब हम अर्थ जानते हैं। प्रकृति हमें देती है सब कुछ, प्रकृति हमें सब कुछ देती है। हम भी तो कुछ देना सीखें और हमें भी उससे कुछ देना सीखना चाहिए। जिस प्रकार सूरज हमें रोशनी देता, जिस प्रकार सूरज से हमें रोशनी मिलती है, वायु नया जीवन देती है। वायु मीन्स हवा, और हवा हमें ऑक्सीजन के रूप में नया जीवन देती है। भूख मिटाने को हम सबकी धरती हमको अन्न देती है। हमारी भूख मिटाने के लिए धरती माता हमें अन्न देती है। जिस जिस प्रकार धरती जो अन्न उगाती है तो खुद तो वह खाती नहीं है, वैसे ही औरों का भी हित हो जिसमें हम भी कुछ, हम भी ऐसा कुछ करना सीखें। हमें कुछ भी ऐसा करना सीखना चाहिए जिसमें सबका हित हो, दूसरों की भलाई हो। हित मीन्स भलाई होता है। पथिकों को जलती दोपहरी में पेड़ सदा देते हैं छाया। जिस प्रकार पेड़ कड़ी धूप में आते जाते लोगों को छाया देती है, खुशबू भरे फूल है देते हमको नए फूलों की माला और सुगंधित फूल हमें विभिन्न प्रकार की मालाएँ देती हैं। उसी प्रकार त्यागी पेड़ों के जीवन जैसा हम भी तो कुछ देना सीखें। हम सभी को भी पेड़ों के जीवन जैसा त्यागी होना चाहिए। हमारे अंदर त्याग की भावना होनी चाहिए। हमें उनसे ये सीख लेनी चाहिए। ये थी आपकी कविता और उसका अर्थ। ये है इस लेसन के कुछ कठिन शब्दों के अर्थ और प्रश्नोत्तर। पाठ एक, कुछ देना सीखें। शब्द और उसके अर्थ। प्रकृति मीन्स कुदरत, वायु मीन्स हवा, जीवन मीन्स ज़िंदगी, अन्न मीन्स अनाज, हित मीन्स भलाई, पथिक मीन्स राहगीर, सदा मीन्स हमेशा, माया मीन्स खजाना, त्यागी मीन्स त्याग करने वाला। And question answer first question is संसार को रोशनी कौन देता है? उत्तर है, संसार को रोशनी सूरज देता है। सेकंड क्वेश्चन धरती हमें क्या देती है? उत्तर है, धरती हमें अनाज देती है। थर्ड क्वेश्चन पेड़ों से हमें क्या क्या प्राप्त होता है? उत्तर है, पेड़ों से हमें छाया, फल और फूल प्राप्त होता है। Fourth question and last question बच्चे भगवान से क्या मांग रहे हैं? बच्चे भगवान से प्रकृति के माध्यम से निस्वार्थ भाव से दूसरों की सेवा करने की प्रेरणा मांग रहे हैं। बच्चों, आप इसे कॉपी पर लिखो और याद करो। Thanks all.